हेलो प्रेंट्स, आज हम पढ़ेंगे कक्षा फर्स्ट का गणी, पहला पार्ट, पहला पार्ट हमारा क्या है? हमारे आसपास की आक्रती, इससे पहले भी हमने एक पार्ट पढ़ा था, आज हम पार्ट टू पढ़ेंगे, हमारे आसपास की आक्रती, आक्रती की बारे में मैंने आपको पहले बताया था ना बटा, अलग-अलग-अलग तरीकी क्या देखने को मिलती है? आक्रती, अप अपने आसपास बहुत सारे चिचे देख रहे होंगे हैं ना, सब की आक्रती क्या है? भिन्न-भिन्न, अलग- तसरे समान में सबी की अक्रती है और अलग और जैसे देखो यह क्या है बिटा नारंगी, फट बोड, टमाटर, गुपारा, बोक्स, आपको अलग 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 तरह की बोक्स यह तो यह दोडगlor क्यems कि दिखाई दे रहें आपको कैसे आकरते दिखाई दे रही है गोल ये गोल है ना एकदम गोल मम्मी की रोटी गोल गोल तो वैसे गोल गोल आकरती है या नहीं है फिर यह देखो ये कैसे आकरते दिखाई दे रही है आपको बॉक्सल से आकरते दिखाई दे रही है इसको हम बोते हैं वर्ग, क्या बोते हैं वर्ग, अब यहां पर क्या कहा है, रेखा खीचते हुए, आकरतियों को गुलाबी और पीले बक्सों में रखिये, देखो यहां पर दो बक्से नजर आ रहे हैं, आरे बटा, यहां पर दो बक्से नजर आ रहे हैं, हमें क्या करना है, इन बकसों के अंदर क्या करना है इन आकरतियों को रखना है तो यहां पर हम देख रहें कैसे आकरती है गोल तो अब हमें क्या करना है रेखा किछनी तो चलो सबसे पहले हम क्या करते है इस बलून को इस पीले बकसे के अंदर रखते तो ये पीले बकसे के अंदर क्या आ गया हमारा बलून फिर इस टमाटर को भी हम क्या करते है पीले बकसे के अंदर रखते है क्योंकि एक जैसी आकरती वालों को क्या करना है एक साथ रखना है तो टमाटर की भी कैसी है गोल फिर फुटबोल को भी हम यहां रख देंगे फिर नारंगी को भी रख देंगे तो ये सारे पीले बकसे के अंदर हमने क्या किया गोल आकरती वाले को रख दिया अब इस गुलाबी वाले बॉक्स में हम क्या करते है चौक का डिबा हमने रख दिया ये box हमने रख दिया ये सारे चीजों को हमने इसमें रख दिया तो ये सारे कैसे आकरती हो गई वर्ग वर्ग वाले आकरती होई तो ये वाला हमने समझ में आया आगे रेखा खिचते हुए एक जैसी आकरती को मिलान कीजिए अब देखो बिटा, यहाँ पर आप चित्र देख रही हूँ, यहाँ पर भी दिखाई देख रही है, अब आपको एक जैसा देखना है, जैसे देखो, यहाँ पर उधारन देखो, यह टमाटर है बिटा, तो टमाटर कितना बड़ा दिखाई देखाई देखा, तो वैसा का वै है और एक जैसे दिखाई दे रहे इसलिए इनको क्या किया हमने मिलान किया फिर देखो बिटा यह आप देख रहे हूँ और यह बॉक्स देख रहे हूँ यह दोनों का वर्ग दोनों ही वर्ग है तो इन दोनों को मिलान वैसे ही अब यहाँ पर आप देखो यह दिखाई दे र आप देखे रहें यह दोनों एक जैसे दिखाई दे रहें, तो इसको इससे क्या करना है, मिलान करना है, आया समझ में, तो यहां पर हमने क्या देखा, आकरतियों को क्या किया, मिलान किया, एक जैसी आकरती को, आया समझ में, अब हम आकरती के अंदर क्या करेंगे, यहां पर क कुछ अलग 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 अकरती देखेंगे, जैसे अभी हमने क्या देखा था, गोला, क्या देखा था बटा, गोला, ठीके, यहाँ पर फिर हमने एक और क्या देखा था, यास, क्या देखा था, वर्ग देखा था, क्या देखा था, वर्ग, अब देखो, यहाँ पर कुछ अल अकृति होती है विछा चो क्यान बड़े पहैंते हुं किर आपणते हैं टोप्य पहैंते है जब हम बड़े के काते था तो ये जो आकृति आप देख रहे हो fraction कैसी क्या क्या हाती है शंकू को से अकृति क्या है इस तरह आकरती क्या क्या आती है, शंकू, फिर आपने कभी आईसक्रीम, कौन खाया होगा? तो इस तरह के आकरती आप देखे होगा? या फिर आपने का इट देखा है न आपने? बिल्कुल! तो ये जो इड जैसे आकरती आप देख रहे हैं बटा तो ये कौन से आकरती कहलाती है आयत इसको क्या बोलते हैं हम आयत समझे मैं आया फिर एक और आकरती हम यहां बर देख रहे हैं बिलकुल ये इस तरह की इसको हम बोलते हैं बैलना कार कैसे बोलते हैं बैलना कार आकरती ह हमारे घर पे मममा बेलन से रोटी बनाते है थो यह आकरती कैसी है मममा की रोटी गोल गोल यह आकरती कैसी है गोले है जासी फिर यह जिसकी चारोग हुजा एक समान है वो कौन से बिटा वर् फिर ये देखो ये कौन से है आयत और ये बैलाकार अब आपको क्या करना है एज जैसी आकरती आकरती उसे मलान करती हुए आकरती उको चाटना है यहाँ पर आप देखे लो यहाँ पर एक बॉई एक लड़का इसके पास क्या है यहाँ पर इसके पास अलग अलग दीजे तो यहाँ पर आपको क्या करना है इन आकरती को क्या करना है मलान करना एक जैसी जैसे सबसे पहले गोले वाले देखो तो गोले वाली का का नज़र आ रही है, ये नज़र आ रही है, ये बॉल नज़र आ रही है, गुबारा भी हमें गोल गोल नज़र आ रहा है, तरगूजा भी हमें कैसा नज़र आ रहा है, गोल गोल, तो आपको क्या करना है, गोल गोल आकरती वालों को क्या करना है, मिलान करना है, जैसे ये मिलान किया, इसको मिलान किया, फिर ये वाला मिलान किया, और ऐसे ही हमको ये वाला मिलान करना है, फिर देखो शंको वाला, तो कौन-कौन से शंको जैसे आकरती दिखाई दे रही है, तो देखो ये वाली शंको जैसे दिखाई दे रही है, फिर ये वाली दिखाई दे रही है, ये दिखाई देनी तो ऐसे आपको क्या करना है बच्चों मिलान करना है फिर यहां देखो यह कैसी है बैलना का आकरती तो बैलना का नजर आ रही है देखो यह बैलना का नजर आ रही है बोटल हमें बैलना का नजर आ रही है फिर यहां पर हमें मौमबती बैलना का नजर आ रही ह फीडियो दिखो ये फटा-गा अमें बहुत दिखाईजे रहरा तो ऐसे आपको क्या करना है आकरतियों को देखकर मिलान करना है आया समझ में आपको अब अभी हमने आकरती जाना अब यहाँ पर हामें बहुत अच्छी दिक्या करने वाले ही कहाने सुनने वाले चलो हम यहाँ पर कहाने सुनेंगे और यह कहानी है बुद्धिमान दादी की एक मेमना था एक कौन था बिटा मेमना था वहाँ अपने दादी मा से मिलने जा रहा था यह मेमना कहा जा रहा था अपनी दादी मा से मिलने के लिए जा रहा था क्रपया मुझे जंगल के रास्ते में उसे एक कौन मिलता है भीडिया मिला जंगल के रास्ते में उसे कौन मिला एक भीडिया मिला तो देखकर मेम्रा थोड़ा सा क्या हो गया डर गया मैं तुम्हें खाने जा रहा हूँ यह भीडिया क्या बोलता है कि मैं तुम्हें क्या करने वाला हूँ, खाने जाने वाला हूँ, मतलब कुछ डरा रहा है, मेम्रा क्या बोलता है, क्रपया मुझे जाने दो, मैं अपनी दादी मा से मिलने जा रहा हूँ, जब मैं वापस आओ, तो मुझे खा लेना, मेम्रा क्या बोलता है, कि मुझे जाने दो, जाने दो, मैं वापस आ तो फिर मुझे क्या करना? खाने देना. तो भीडिया क्या बोलता है? अच्छा, तो तुम जा सकते हो. फिर क्या होता है आगे? जब वह लोटने लगा, तो उसने दादी मा को भीडिये के बारे में बताया. देखो, मेमना अपनी दादी से मिला और सारी बात मेमने ने किसको ब कहाने आया? भीडिया. दादी मा ने उसे क्या बताया? एक उपाय बताया. मतलब एक तरीका बताया. चलो, अपने आपको इस धोलक में क्या कर दो? छुपा दो. ये धोलक है बिटा, इस धोलक में दादी मा ने मेमने को क्या बोला? कि तुम इसको इसमें क्या हो जाओ? छु दादी मा ने धोलक को सड़क पर क्या कर दिया बिटा लुड़का दिया दादी मा ने क्या किया धोलक को सरका दिया जैसे यह सरका दिया तो धोलक क्या लुड़कते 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 मेमने ने भेडे को अपना इंतजार करते हुए पाया तो रस्ते में क्या देखा सुरी यहाँ पर धोलक नीचे की और सरकने लगा और क्या हुआ रस्ते में क्या हुआ देखा आपने कि मैमने ने भीड़े को अपना इंतिजार करती हुए देखा जब मैमना इस धोलक के अंदर था तो उसने क्या देखा कि भीडिया क्या कर रहा है उसका इंतिसार कर रहा था क्या तुमने किसी मैमने को इस तरफ आते हुए दिखा नहीं धोलक ने क्या होला नहीं मैंने तो मैमने को आते हुए नहीं देखा भीडियों को शक हो गया कि वर धोलक के पीछे दोडने लगा भेड़े को क्या हुआ शक हुआ क्या सुनकर अवास सुनकर उसको क्या होने लगा शक होने लगा तो भेड़िया क्या करने लगा पिछे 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 जोलक के दोड़ने लगा इससे पहले कि बेडिया उसे पकड़ पाता मैमने अपने गढ़ पहुच गया और उसने दादी मा को क्या बुला? धन्यवात. तो देखा पिटा कैसे दादी मा की बुद्धी मा इसे? मतब वो समझदारी से क्या हुआ? मैमने को बेडिये ने खाया भी नहीं और वो अपनी दा सरकाते हैं लुड़काते हैं तो वो बहुत आसानी से क्या हो जाती है बहुत जाती है तो यहाँ पर देखो एक यहाँ पर आपकी दे रखी है लुड़काना और सरकाना तो देखो पिटा जैसे आप लोगों ने कभी आप बगीचे में गए होंगे पार्क में गए होंगे तो क फिसलते हैं फिर आपने कभी-कभी जैसे बॉल लिया होगा गैंड लियोगी तो गैंड को आप ऐसे फर्स पर चमिन पर ऐसे करते हो तो क्या होती है वो लुड़कती है तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सी वो वस्तू है जो लुड़केगी पैंसिल, फुटबॉल, बट या प्याच इसमें से कौन सी वो वस्तू है जो लुड़केगी तो आपको यह करके देखना है करके देखेंगे हम किसी चीज को उपर रखेंगे और उपर रखने के बाद यहां से क्या करेंगे लुड़काएंगे तो आपको देखना कि कौन सी वो वस्तू है जो लुड़क कि कौन से वस्तू सरकती है जैसे यहाँ पर देखो इस बॉल को लुड़काया है लुड़करिये फिर यहाँ पर देखो यह बॉक्स को क्या किया बिटा तो इस तरह से आपको क्या करना है लुड़काना और सरकाना कैसे होता है वो यहाँ पर करना है ओके thank you